mathematics but everybody knows how far he is good at mathematics है ना आप सब्सक्राइब को पता कि नॉलेज गया भई नॉलेज अनकॉंटेवल नाउन है ना और सब्सक्राइब को पता कि अनकॉंटेवल नाउन के साथ हम क्या नहीं यूज करते हैं यूज नहीं करते हैं ठीक है यूज नहीं कर सकते हैं लेकिन कुछ केस में हम यूज कर सकते हैं जैसे देख लेज़िए जोब आपका यहां पर देख रहे हैं have a good नॉलेज ठीक है k-n-o-w-l-e-d-z-e ठीक है have a good knowledge have a good knowledge यहां पर देख रहे हैं है have a good knowledge या फिर have a sound knowledge यह है क्या दरसल ठीक है यह आपका edm tech है ञां या idm जिसे कहते हैं थिया लिंगे अकड़ आपका 911 Нам circles में हैं तब क्या कर सकते एक क्या आठीकल का अब क्या कर सकते हैं work कर सकते हैं थिक है तब क्याइं पर आप जिए आन का अपकर डिमत nANA करें तब जब ले पार तो तो पहला कोशन में ध्यान रखना होगा कि जब भी इस तरह कोशन आए ठीक है हलाग कि आपको सब्सक्राइब को पता कि अनकॉंटेबल नाउन है नौलेज लेकिन अब आप इस फॉर्मिटेज जब देखेंगे हाव गुड नौलेज के सेंसमें ठीक है तब आप यह क्या है ए बेस्ट के पहले क्या करते द लगाते ह sis लगाते है यह derivative डिग्री इना शूंप्र दीगरी के पहले सब्ले चाते पहले हम चूंपिखेंस के पहले मोरा को घृप당र Levja करते हुआ है लेकिन कभी आप ने सुना होगा कि यह ठीक है कॉंपरेक्टिव डिगरी के पहले सब्सक्राइब हो सकता है ठीक है तो आप चाहूब जाएंगे भाई ऐसे कैसी शपर्लीटिव डिगरी के है अपको क्या पता चले 24 ठीक है 24 की बात पता चले ठीक है या option की बात चले चवाई सी ओप्सन की घर हम बात करते हैं तो वैसे कंदेशनम क्या करते है यह का पहले आप दॉश्ट करेंगे ठीक है तो ध्यार के गा यह मैथ कंपर Metro कि लुए के बाद यह ओ फिर कंपा तो यह बात आप नोट रखेगा और एक्जाम में इस तरह का यह जो देख रहे हैं यह वला आया भी कुर्शन है ठीक है चलिक नेस्ट कुर्शन भी काफी इंपॉर्टेंट है तो फर्स्ट कुर्शन में आपने पहला चीज़ देखा दूसरा सीचिंगा थर्ड में आते हैं फ सक्त है हई दिखरा होगा आपको यहां पर टाइप ऑफ ओमैंट धिंडिय त्हार कि एक चीद नोट कर लिए ठीक है टाइप ऑफ की बात हो रही है इसके बाद जो भी नौन है जैसे देखरेंगे आपर टाइप आफ के बाद यहां पर क्या है यह आपका नौन है तो नौन की जो इस कंडिशन में नौन के पहले आर्टिकल की अगर हम बात करें आर्टिकल ठीक है इसके पहले अगर हम आर्टिकल लगा दें तो यह गलत है ठीक है यहां पर रहूंग है चले नेस्ट कोशन आते हैं काफ़ इंपॉर्टन कोशन यह भी है इट वोज बाई और मिस्टेक डैट ही काउट हांड ठीक है कि काउट हांड अब देखें यहां पर ध्यां रखेंगा ए यहां पर लगाना गलत है क्यों कि बाई मिस्टेक जो है नहीं मिस्टेक बाई मिस्टेक की हां पर बात हो रही है ठीक है कि वाई मिस्टेक तो यह है तो यह एक फ्रेज है एक फ्रेज है और फ्रेज में कभी भी यहां पर एक कोई सवाल ही नहीं होता है ठीक है टो देखिए एक तो होता है आपका लिटिल ठीक है एक होता है एक लिटिल एक होता है दलिटिल ठीक है लिटिल अलिटिल दलिटिल ठीक है लिटिल का मतलब होता है औलमुस्ट नन नहीं के बरावर ठीक है नहीं के बरावर ठीक है नहीं के बरावर ठीक है नहीं के बरावर एक लिटिल का मतलब होता है यहां पर जहां ठीक है और दा लेटिल का मतलब जो होता है जो थोरा मैं इस जो भी थोरा है उसी की बात हो रही है ठीक है तो ध्यान रखेगा तो यह लेटिल का मतलब नहीं के बराबर अगर लेटिल हो तो है ही नहीं ना के बराबर और यह लेटिल की बगर हम बात के तो क्या कॉंटेबल है क यह uncountable होता है ठीक है लिटल किसके साथ लगता है ध्यारा कि uncountable noun के साथ लगता है एक बात और notice कर लेजिए कि little तो पहले uncountable noun के साथ लगता है अच्छा little नहीं के बरावर लिटल कुछ और लिटल जो थोरा है ठीक है यह जब तीन चीज़ा आपने समझ लिया तो यहाँ पे आप खुदी आप eliminate कर लेंगे अप खुदी आप यहाँ पे find out कर लेंगे इसका answer ठीक है यह knowledge के uncountable noun है ठीक है तो जब नहीं के बरावर की बात हो रही है music का तो यहाँ पे sentence का देखे अगर formative यह क्या है positive sense लेकर आ रहा है little negative के sense में कुछ भी नहीं है लेकिल गलत हो जाएगा आपको यहाँ पे क्या लगाना होगा the little लगाना होगा जो भी मतलब कुछ knowledge की बात हो रही है ठीक है अब क्या करना होगा the little जो थोरा knowledge की बात हो रही उसके बारे में बात हो रहा तब जाकर यह सही हो जाएगा little नहीं the little का use करेंग ठीक है अब आते next question of first step in a rational solution to any problem in the recognition that type of problem exist अब आपको जैसे first दिखा तो पता हो ना कि first आप सब्सक्राइब को पता कि जैसे first दिखते होगा तो लगता हुई सुपरलेक्टिव डिगरी द्यालागा दो ठीक है बात सही है लेकिन यहां पर ध्यान रखेगा तो हर बार यहां पर ऐसा नहीं होता है आपको first उसके अनुसार वो जो होता है क्या बेस्ट के संसमें तो डिनल नमबर है ठीक है पहला है फिर्षट के आपी नमबर है तो होलेल नमबर के साथ क्या लगता है बाई अलगता है बह्orient घ котором लगता है कहने कमात द प्लस ओर डिनल नमबर है न और इल के साथ कहले द प्लस ओर डिनल नमबर तो आपका यहां नहीं हो कि द होगा द फर्स स्टेप ठीक है चलिए ने स्थाथ इंपोर्टन कुर्शन में से एक है कि डोंट टॉक तु हीम ही ऑल्वेस रिमें इन टेंपर इस है रिमें इन टेंपर दिज द जय क्या होगा याज एंसर है न इंपोर्टन कोशन आmm02 क्या होने वाला है थेया देद आश्म प्लस तो यहां पर जो इंपोर्टन यह है अभी मैंने कई बार ऑन गोला aids कि झालाखे किशें है यहाँ पर इन के साथ यहां यहां पर यहां पर यह इन तेमपर की बात हो गई कि इन तेमपर होता है, इन टेमपर नहीं होता है, है ना, चलिए, अब आते को सब नमर एट पर, जो कि क्या है, भई, इस ओरर, है ना, इस ओरर जो अफ देमेजर, ठीक है, इस ओरर आफ देमेजर में पुट दे लाइफ आफ टूटाजन वरकर टो नेदंगे इन मैं ए रिमिने मेटेगे कि एक था स्वश्ते बीब्रेद बत्र लुचऑ Cam ओंू तो यह तो सही यहाँ है यहां 다음에 रहां रखी लेकिन लिकें इं.. छेसे कुष्षित लेगा को और पलुच ने । बत्र भॉलज हॉन दिन भॉल admit g blood यहां ठीक है तब यह सही हो गया था लेकिन इसमें ए आपको लगाकर दिया जाएगा है ना आपको क्या लगाकर दिया जाएगा आपको ए लगाकर दे दिया जाएगा जैसे कि क्या लिख दिया जाएगा है यहां पर इन डेंजर ठीक है आप क्या समझेंगे भई जैसे इनर टेंपर होता है इनर डेंजर भी होगा नहीं यहां पर नहीं होगा ठीक है यहां पर नहीं होगा सिर्फ इंडेंजर ओडिमेंटिक ठीक है चलिए लेस्ट कोशन है कि I inspired him to take the hurt in all adverse situation and deserve to be called a real hero तो मैंने भी क्या बता है यहां पर देख रहते हैं इडिमेटिक था यहां भी इडिमेटिक है तो यह देख रहे हैं ना take hurt ठीक है take h-e-a-r-t यह भी क्या है भई आपगा idiom है तो ठीक है ना idiom में the कायूज नहीं करेंगे the guys नहीं करेंगे सिर्फ take hurt होगा clear चले नेस्ट कोशन पर आते हैं the most happy ठीक है the most happy matters would be a union of a deep man to a blind woman है ना अब यहां पर आपको find out करना होगी कहां पर error है ठीक है तो थोड़ा सा वक्त आप लिजिए और आप हमें बताएं ठीक है चलिए अब आप लोग साथ ढूंड़ पाए होंगे या नहीं ढूंड़ पाए होंगे तो कोई बात नहीं यहां पर हम इसे क्या करेंगे solve करेंगे ठीक है तो आप यहां पर देखने a union क्या यहां पर एक combination दिख रहा होगा ठीक है a union ठीक ना a union of a deep ठीक तो यहां पर आपको एक combination अज़र आता होगा दन प्लस नाउन प्लस नाउन ओफ नाउन का ठीक है नाउन ओफ नाउन का यहां पर प्लस नाउन ठीक है तो यहां पर यहां पर यह चीज यहां रही रहा ठीक है दो प्लस नाउन प्लस के पहले क्या करेंगे आप दर लगाएंगे ठीक है आप इसे कार्टेंगे और यहां पर क्या लगाएंगे दर ठीक है the most happy marriage would be the union of a deep man to a blind man ठीक है चलिए है तो दुबा समझ में आगया होगा अब आगे बरेंगे सवाल पर और यह भी काफी important सवाल में से एक है है ना यह भी आपके लिए काफी important में से एक है तो देखें next question पर आते it is the most important question which you have to prepare very carefully है ना अब यहां पर देख लिए जिए the most important the most important ठीक है तो यहाप गउज होगा नहीं करेंगे ठीक है क्यों नहीं करेंगे ठीक है ज। दो कि थे बगर हम बात करें दर्मॉस्ट तो क्या होता है यह superlative лेटिव डिगरी में होता है लेकिन अगर बात करेंगे लहां पर यह most तब क्या होथा यह positive कि यह दिगरी में होता है है ना है पॉजि brew धुग है तो संसे आफ देख रहें कि पॉजिटिव डिगरी का या पुजिटीव डिगरी में अब दल्र exec नहीं करेंगई है पbst कर thou दह नहीं करेंगे दां लगा करेंगे किसे करें यहां पर जो यहां पर देख रहे हैं ठीक है आपको किया करना होगा है इसके पहले स्पर लेटीव डिगरी तो होता ही है ठीक है यहां पर बात समझ महें कि most important superlative degree की हम बात कर रहे थे superlative degree की बात कर रहे थे तो more than two things के लिए होता है तब वहाँ पर 10 का यूज करते हैं लेकिन अगर हम positive degree की बात कर रहे तो एक आयूज करते हैं ठीक है ध्यान रखेगा यह चीस बहुत important है कई वार exam में आपको यह चीज कोशन पढ़ने हो तो बहुत अच्छा लगा बहुत अच्छा लगा लेकिन ध्यान रखेगे गलती आप कर बैठेंगे और भी कई सारे कोशन है फटाफट देखते हैं जो की exam में आते है इस फादर फारवेड हीम तो गो टू सिनेमा लेट नाइट ठीक है मैंने एक वार आपको बताया था फारवेड का रूल ठीक है फारवेड का रूल मैंने क्या बताया था कि फारवेड ठीक है फारवेड यहां पे तो पास्ट में लिखा हुआ है फारवेड के साथ मैंने क्या बताया था की object आता है ठीक है profit की साथ के आता है object आता है प्लस 2 आता है यह formation बनता है तो इंद्यामी क्या देदेग के बाद आपको to के बाद Лघा दें白 जुटकि यहां पर गलत हो esses वह आपका first form होता है ठीक है ना forward object 2 ूप 1 सही है अब देखना to के बाद cinema लगा हुआ है ठीक है to के बाद यहाँपर क्या लगाना होगा the तो to the cinema the लगाने से क्या होता है ना यह कोई काम आपका यह मुल काम नहीं है ठीक है आपका ये मूल कामी कभी-कभी की बात होती है ठीक है तो यहाँ पर ध्यान रखेगा दर सिनेमा करेंगे ठीक है तो दर सिनेमा के लिए आपको क्या है कि आप डेगलोड़ वो चीज़ वो काम नहीं करते हैं ठीक है जो काम आप कभी-कभी या किसी खास परपस के लिए जाते हैं तब वहाँ पर द लगाते हैं अगर continue कि आपका वो नहतिक कर्तव है वहाँ आपका मुल कर्तव है वहाँ जाना तब आप वहाँ पर दन नहीं लगाते हैं लेकिन किसी खास परपस जाते हैं तो वहाँ पर द लगाते हैं तो इस से रिलेटेट और वी कोशन है देख ली जगा ठीक है जैसे देखे राम सजेस्टेट तो his brothers that they should go to the school regularly and do their homework sincerely अब देखें बाइग गो go to the यहां पर जो नहीं होगा क्यों भाई श्कूल जाने काम तो उसका क्या है उसका एक करतव है उसका वो डेली का वो दिंचरिया है उसको तो जाना जाना कि इस बात को उसका काम जो है मौलिक जो उसका उदेश से वो जाना वो तो जाए गए इसलिए यहां पर दा कई उजने करेंगे ठीक है अब आते नेस्ट कोशन के after returning from the jail he has abandoned all the criminal activities and is determined to lead a simple life after from the jail आप फिर से दा लगा दिया गया नहीं होगा मैने अभी बताया था ठीक है return from jail का मतर्व सजा काट करें लौटना अब criminal activities किया तो सजा करें लौट रहेगा ठीक है दह लगा देंगे तो कोई कार करके jail से लौटना अंतर है न कोई कैदी jail से सजा करके आता है काम करके नहीं आता है तो दर लगा देंगा तो खास परपस से हो जाएगा ठीक है तो ध्यान रखेगा दर नहीं लगाते है न चलिए अब आते नेस्ट कोशन पर काफी इंपोर्टन कोशन में से एक होगा ठीक जो धीक है वें दा हाउस वास सेट ऑन फायर अल्ड़ पीपल स्टाइट क्राइग अड़ टॉप अफ दिर वोईसेश सेट ऑन फायर है ला यह बहुत इंपोर्टन है ठीक है तो ध्यान के क्या हम इसमें चिंजस करेंगे या ग्या नहीं करेंगे तो यहां पर जो जो यहां पर आपको ठीक है सेट ऑन फायर एक्जाम में क्या दे देगा आपको सेट ऑन दफायर ठीक है तो क्या होगा वह गलत हो जाएगा और यहां पर सही है सेट ऑन फायर होता है ठीक ना ह है तो ऑन यह अनत है फाइरी की बात परी औहां औ अन दा फाइर नही calor ह되 भलकि और फायर होता है ठीक है जो कि इडियामिनटीग है ठीक है तो दियां रखेंगो हुशं में कभी भी इससेरे में कभी यह तरह का जाए जैसे कि सेट के साथ अगर on fire आजा सेट on fire ठीक है तो fire के पहले हम कभी भी दह का यूज नहीं करेंगे ठीक है तो इस संटेंस आपका सही है सेट on fire सही है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है तो यहां पे आपको फिर्ट से समझना होगा कि यहां पे अंसर क्या हो सकता है और अगर आप दे सकते हैं जवाब अच्छी बात है नहीं तो फिर तो मैं बताओंगा ही है तो आप कोसे से कवार खुशते करें ओदे तो चलिए अब मेरे बार के बताने का है ना मैं बता देता हूं क्यां पर क्या Doneही तो देखें आप यहां पर देखने को क्या लग रहा है ये प्लूडल गलत है देखने को यह प्लूडल लग रहा है लेकिन इक गलत है न्यूज क्या है अन कॉंटेबल नाउन है ठीक है जाए आपका एक वर्ड आता है बहुत यह popular question होता है exam में, luggage ठीक है, luggage जैसे word आजाता है exam में, scenery वाला word एक आजाता है, तो ध्यारे किया है, यह क्या है, सभी एक uncountable noun, इनके पहले कभी अर्टिकल A, N का use नहीं करते हैं, ना, चलिए, less question है कि he is the best artist of the time, but unfortunately less recognized, ठीक है, अब समझना हो कि यहाँ पर क्या करसा किएंगे, यहाँ पर क्या use करेंगे, तो जाकर यह सही हो जाएगा, ठीक है, चलिए, अब आप लोग का बाली बताने का, तो यहाँ पर मैं बताता हूँ, ठीक है, दीए, क्या है, गलती यहाँ पर, अब से को पता है कि superlative degree की adjective के पहले, superlative degree के adjective के पहले, dh लगता है, तो देख रहे हैं पर, superlative degree के adjective के पहले, dh लगा हुगा है, न? he is the best artist सही है of the time उस time पर but unfortunately less recognized मिसके बहुत सारे artist है उनमें से ये best artist लेकिन उस समय unfortunately least recognized तो ये जो list देख रहे है न ये भी क्या है आपका super leitiv degree है और इसके पहले हम क्या करेंगे the लगाएंगे the list लगाएंगे तब जाके सही होगा clear लगा चले next question पर आते हैं कि there were a number of pretty girls in the party but it was Ragni who remained a center of attraction center noun ठीक है center क्या है यहाँ पर noun है of क्या प्रिपूजिसन है attraction क्या है noun तो noun of noun का combination जब रहे तो हम क्या बताये थे कि पहले first noun के पहले हमें दा के यूज करते है ठीक है यहाँ पर यह हटाएंगे दा के यूज करेंगे the center of attraction होगा से ठीक है चले अब यह जो question है काफ़ important question में बताने जा रहा हूँ ठीक है तो इस बार पर ध्यान रखेगा यह क्या है he is unfortunate enough to lose few friends he made during his stay at partner ठीक है अब यहाँ पर क्या ऐसा यहाँ पर error होने वाला है ध्यान रखेगा लखे error यहाँ पर यह है कि आपको change यह करना होगा आपको ठीक है he is unfortunate to lose few friends अब यहाँ पर बात बताईए few सबसे पहले जाने few किसमें लगए यह क्या है countable now ने यह क्या countable now ने few लगता है अब मैं बताया था few का मतलब कहा था नहीं के बराबर नहीं के बराबर अब जब नहीं के बराबर हो रहा है he is unfortunate enough to lose नहीं के बराबर अब नहीं के बराबर अगर friend है ही ने तो भाई उसको मतलब उसको जब कोई friendly नहीं होगा तो he may during his stay at Ptna तो positive sentence कहाँ होगा तो आपको few के पहले क्या करना होगा आपको the few लगाना होगा ठीक है the few the plus few में इसकी जो थोरा उसके दोस्ते हैं वहाँ पे क्या है वो समय क्या किया था Ptna कुछ कुछ दोस्त है वहाँ पे है यह बात यहां रखेगा यह चीज में बताने पांवाइभार देख रहे है न यह क्या है क्वांटिटिटीव एड्जेक्टिव है पाहले ध्यां रखेगा पोजिटिव डिग्री आता है न यह unfortunate कई बारा ऐसे एक्जाम में आजा जागे जैसे कि स्मार्टर एनफ का देगा जैसे कि माले के एक example देखते हैं जैसे लिख देगा smarter एनफ एन ओ यू जी अच ठीक है तो गलत है हम यहाँ पे एनफ के पर नौर्थ इंडिया वट्कृष्णा is फौर सौथ इंडिया अंगेस पता हैं रीवर का नाम है और रीवर के नाम के पहले क्या लगता है यहाँ पर दर तो है लिखें इसके पहले बी क्या होगा दो करिश्णा ओगा ठीक है डा करिस्णा चिंव लेस्ट कोशनी की वन सूट बी टु वन्स प्रॉमिसस इन अडर टु अर्ड नेंड फिर इन देन दा लाइव ठीक है अब यहां पे क्या होगा बहूत इंप्रॉटन कोशन में से एक है कि यहां पर क्या एर्र होने वाला है ना ज्यांद जगा तो देखिए वन सूट भी ट्रू तो वन्स प्रॉमिस से इन और तो अने copy कर देखि हैं एक ना उन और उसके पिले कि आर्टिकल ये अपर बलाएध नहीं होगा ठीक है न क्योंँ होगा जब आप इनिवर्सली जब इसको ठीक है यूनिवर्सली जब आप इसको यूज करते हैं ठीक है जिसे करते हैं व्यापक अर्थ में व्यापक अर्थ में जब इसका यूज करते हैं ठीक है तो हम जैसे कि लाइफ एक वर्ड हो गया SCINC Science हो गया Man हो गया Life Science Man Woman ठीक है इनके पहले हम क्या करते है Article the case नहीं करते है करते कभे Life Science के साथ जब कोई खास यूज होता है खास अर्थों में होता है तब यूज करते है जैसे the life of this patient ठीक है तब उस sense में हम करेंगे the life of this patient तो खास अर्थ में हो गया Life लेकिन अगर हम Universal या व्यापकर्स में करते है पुरे मानव जाती है कि हमारे में अगर बात होती है Life Science की बात होती है Man की बात हो तब वहाँ पे हम लोग दाक्यूस नहीं करते है ठीक है तो Error यहाँ पी यह है अब आते है नेस्ट कोशन ये भी काफी इंपॉर्टेंट है Music is Science बट सिंकिंग इस एन आर्ट ठीक है Say the Music Teaser अब इन दोनों में समझने वाली बात क्या है समझने वाले बात है कि Science ठीक है Science के पहले क्या होगा हमें A Science करना होगा ठीक है तब जाकि ये सही होगा हमें A Science यहां पर करना होगा ठीक न? तो यहां पर एक बात पर ध्यान रखेगा कि जब भी Science वर्ड आये तो उसके पहले हम A करेंगे क्योंकि Science का जब हम हम व्यापा कर्थ में अच्छा यहां पर सबसे पहले बात समझे थीक है ठीक है बलकि ר Bundest के तब यूज करेंगे ब्यापक अर्थ में हो तब हम क्या करते है नहीं यूज करते है तब A का यूज नहीं करते है लेकिन अगर हम बात करें यहां पर branch of knowledge की बात करें ठीक है branch of knowledge based on scientific principles तब वहां पर हम यूज करेंगे ठीक है अब इसी में एक चीज और देख लिजे आर्ट के बारे में बात करें आर्ट का मतलब क्या होता है एक परियोग कला ठीक करें आर्ट का अर्थ में हो तो इसके पहले कोई article नहीं होता है है ना लेखिन आर्ट का अर्थ जब आसár चेहिया आर्थ आर्थ जब एकOSE स्कील के सेंस में हो त्यक्र आपकर से जब स्कील से सेंस में हो तब उन्हां पर आर्डिकल ये लगता है ठीक है रिएग योज देशन है 2 के प्रियोग कला ठीक है आर्ट का कोई परियोग कला है कि रिशन बेट फिल थिंग्स होता हुद आप उसके बहले कोई आर्टिकल नहीं होता है तो दिया रहे हैं यह आर्ट और यह मूजिक बहुत साइज्ट वाला काफी इंपॉर्टन्ट है साइंस जब यापक करते में हो तब हम आटिकल के विज़ करते हैं कि जैसे म्यूजिक इस आसाइंस वाट सिंगिंग इस इस एन आर्ट से दिम्यूजिक में म्यूजिक टीसर ने बताया था ठीक है क्योंकि आर्ट के यहां पर बात